प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस video में हम आपको e ko kaise padhe इसके बारे में चर्चा करेंगे। हम लोग ई को ई भी पढ़ते हैं और ई को ए अ ए भी पढ़ते हैं। इस video में हम ई को ई कब पढ़ते हैं और ई को य कब पढ़ते हैं, इन पर चर्चा करेंगे। ई को ई कब पढ़ते हैं इसे सीखते हैं। जब हमारे पास कोई शब्द है, देखिए यहाँ पर हमने कोई शब्द लिया है और देखिए फिर से हमारे पास कोई शब्द है, वो शब्द आपके सामने हमने प्रस्तुत किया है कि उस शब्द में हमें देखना है कि ई है, हाँ ई है, और फिर एक को छोड़ने के बाद फिर से ई आए, वहाँ पर हम ई को ई पढ़ेंगे। जैसे कि सिड, देखिए सिड, इसमें हम ई को ई पढ़ते हैं। एक और उदाहरण लेते हैं, जैसे M E T E meet, यहाँ पर भी ई है और फिर एक को छोड़ने के बाद फिर से ई आ रहा है, तो यहाँ पर इस ई का उच्चारण ई होगा। जैसे म में ई की मात्रा है इसलिए हम इसे मीट पढ़ते हैं। अब हम चर्चा करते हैं कि ई को ई कब पढ़ते हैं। जब शब्द के अंत में E R E, E R E साथ में आए तो वहाँ पर ई को ई पढ़ते हैं। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए एम ई आर ई शब्द के अंत में देखिए ई आर ई साथ में आ रहा हो तो यहाँ पर हम इस वाले ई को य पढ़ेंगे। देखिए इसको हम पढ़ते हैं मी आर, देखिए यहाँ पर हम इसे ई अ पढ़ रहे हैं। म में ई की मात्रा और अ ऑलरेडी यहाँ पे लिखा है, इसी कारण हम ई को यह भी पढ़ते हैं। एक और उदाहरण लेते हैं, C O H E R E, इसको पढ़ेंगे हम को और इसे पढ़ेंगे ही और इसे अर, को ही अर। यहाँ पे हमें ह में ई की मात्रा है और ये अ, तो यहाँ पर भी हम इसे यह पढ़ रहे हैं। आगे की वीडियो में हम ई को ओ कब पढ़ते हैं, ई को ए कब पढ़ते हैं, यह जानेंगे। इस video में इतना ही। Thank you, have a nice day.